नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Electro Care पे आपका स्वागत है। आज की जो मैं वीडियो लेके आया हूँ, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Washing Machine के अंदर जो vibration होती है, जो आप अभी वीडियो में देख रहे हो, कि ये जो क्यों होती है। कई कारण होते हैं, कई बार कपड़े अनबैलेंस होते हैं, कई बार आ, मशीन अनबैलेंस पड़ी होती है, लेकिन इस मशीन के अंदर vibration बहुत ज़्यादा हो रही थी। तो हमने इसमें चेक करना है कि इसके जो सस्पेंशंस होती हैं, जिन्हें हम लोग डैम्पर भी बोलते हैं या शॉकर बोलते हैं, वो ठीक है या ख़राब हो चुके हैं। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये जो साइड पे लगे हुए हैं ब्लैक कलर के, ये शॉकर्स लगे होते हैं मशीन के अंदर, तो ये लीक कर चुके हैं। आप देख सकते हो कि वो ब्राउन सी जो ग्रीस है इसके अंदर जो सील होती है वो टूट फट चुकी है, और दोनों तरफ के जो, ये देखिए इस साइड भी ये लीक कर चुके हैं। तो अब हम इन्हें चेंज करेंगे, खोल के आपको दिखाऊंगा, चेक करके चेक भी करवाऊंगा कि इनमें क्या प्रॉब्लम है, कैसे ख़राब हो जाते हैं ये। तो अभी हमने मशीन को आगे को लिटा लिया है। वैसे खोलने का तरीका और भी है, आगे से भी आप खोल के डाल सकते हो, लेकिन मेरे को ऐसे आसान लगता थोड़ा डालना। तो मशीन को आगे को मैंने लेटाया है और मशीन के जो फ्रंट पे है मैंने एक पिलो रख दिया है ताकि जो उसके बटन्स वगैरह हैं उनमें कोई प्रॉब्लम ना आए। तो पिलो रखने के बाद, मशीन को लटाने के बाद नीचे का जो बेस है हम वो खोलेंगे। ये स्क्रूज सारे खोल दिए मैंने और इन्हें खोल खोल के एक साइड पे कर दिया। ये नीचे का बेस था, हमने साइड पे कर दिया। ये देखिए, ये जो शॉकर लगे हुए थे इनमें पिन लगी होती है टब के अंदर और ये नीचे बॉडी के अंदर। तो इन्हें हम निकालेंगे बाहर। ये देखिए, ये लॉक लगा हुआ है। इस लॉक को थोड़ा सा आपने अंदर की तरफ प्रेस करना, किसी भी आप स्क्रू ड्राइवर या कोई भी नुकीली चीज़ को प्रेस करके इसको अंदर को कर दोगे आप, तो उसके बाद आपने इसे जो जब निकालना है तो वो नोज़ प्लायर और प्लायर की ज़रूरत पड़ेगी आपको। तो आप देखना, मैं अभी निकालूंगा कैसे निकालते हैं इनको। तो आप ये खुद भी कर सकते हो घर पे, कोई इतना ज़्यादा बड़ी परेशानी वाली बात नहीं है। तो ये देखिए, मैंने लॉक आगे से प्रेस कर दिया था क्योंकि कैमरा भी मुझे अपने हाथ से पकड़ना पड़ रहा है, इसलिए मैंने थोड़ा कैमरा होल्ड पे लगाया था। तो अब पिन को मैंने ऊपर को निकाला नोज़ प्लायर के साथ, और अब प्लायर के साथ मैं इसे ये देखिए बड़ी ईजिली तरीके से निकाल रहा हूँ। काफ़ी इजी है, थोड़ा सा दिक्कत देती है जब कहीं भी रस्ट वगैरह लग जाए, अदरवाइज़ आराम से निकल जाती है। तो ये देखिए, ये लॉक होता है, इसको थोड़ा सा अंदर आपने प्रेस करना ताकि जब आप पिन निकालो बाहर तो ये फंसे ना। और जब इसको लगाना है तो थोड़ा इसकी जो लॉक है इसको थोड़ा सा बाहर को निकाल के आपने दोबारा लगाना होता है ताकि चलते समय मशीन का ये पिन बाहर ना निकल पाए। तो इसी तरह सारे आपने जो पिन है वो निकाल लेनी चारों की चारों। ये देखिए, मैंने चारों पिन निकाल ली हैं। तो अब मैंने ये डैम्पर भी बाहर निकाल लिए हैं। तो अब निकाल कर आपको दिखाता हूँ कि इनमें क्या प्रॉब्लम है। आप इनकी सस्पेंशन देखना, ये एक हाथ से ही ऊपर नीचे जा रहे हैं। ये देखिए, ये बिल्कुल फ्री हो चुके हैं।
तो इसीलिए ये मशीन ज़्यादा वाइब्रेशन कर रही थी, अपनी जगह से हिलकर दूसरी जगह पे जा रही थी, मूवमेंट पकड़ रही थी काफ़ी ज़्यादा। तो जब बंद होती थी स्पिनिंग तब भी ज़्यादा मशीन मतलब कि वाइब्रेशन करती थी। तो अब हम इनमें नए जो शॉकर हैं वो डालेंगे। ये देखिए, बिल्कुल जो फोर्स थी वो ख़त्म हो चुकी है इनकी। ये अंदर सील होती है इसकी लगी, वो बिल्कुल ब्रेक हो चुकी है। अब हम नए दिखाऊंगा मैं आपको, जो नए हैं उनकी, उनके अंदर कितनी फोर्स होती है। तो वो पूरा टब को होल्ड करके रखते हैं ताकि जब मशीन स्पिन करे या स्पिन स्टार्ट करे या, या स्पिन ख़त्म करे तो वाइब्रेशन ना हो। ये देखिए, ये नए वाले शॉकर हैं, तो इनकी फोर्स आप देखो, आप दोनों हाथों से खींचोगे तो ये काफ़ी ज़ोर लगेगा आपको खींचने में। ये देखिए, मैं काफ़ी फोर्स लगा के खींच रहा हूँ तो ये अंदर बाहर जा रहे हैं। ये देखिए, काफ़ी पावर है इनके अंदर, काफ़ी फोर्स है, तो ये ड्रम को हिलने ही नहीं देते हैं अच्छी तरह। ये देखिए, ये पुराना है जो ख़राब हो चुका है और वो नया था। दोस्तों जी, इन वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आपको इन चीज़ों के बारे में नॉलेज मिल सके और आप खुद भी कर सकते हो, जो मेरे मैकेनिक भाई हैं वो भी कर सकते हैं आराम से। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को यार शेयर ज़रूर कर दिया करो, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिया करो, तो इससे मुझे थोड़ी सी सपोर्ट मिल जाती, हिम्मत मिल जाती और वीडियो बनाने के लिए। तो ये देखिए, अब आपने इनको ऐसे लगाना है, बस इतना ख्याल रखना है कि जो जैसे आप खोलो वैसे ही लगाना है, क्योंकि कई जगह मैंने देखा है अनजान लोग जो है वो निचली वाली जो साइड है वो ऊपर लगा देते हैं। एक दो जगह मेरे साथ ऐसा हुआ है, तब भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो पाएगी। ये देखिए, ये नीचे वाली साइड नीचे ही लगानी है, अच्छी तरह लगा के उसके बाद आपने जो ये पिन है इसको आराम से ऐसे फिट करना। अगर ना हो थोड़ा सा हैमर के साथ या छोटी सी हथौड़ी ले लो आप, या प्लायर के हल्का सा यहाँ पे फोर्स करनी है आपने, तो इससे ये पिन जो है वो अंदर चली जाएगी। ज़्यादा नहीं मारना, कहीं ब्रेक भी ना हो जाए, आराम से बस। वैसे तो हाथ से चली जाती है, अभी मेरे हाथ में कैमरा है तो इसीलिए वो फोर्स नहीं बन रही थी, दोनों हाथों से अच्छी तरह फोर्स बन जाती है, तो मुश्किल भी आती थोड़ी वीडियो बनाने में। ये देखिए, ये चारों पिन मैंने लगा दी हैं और ये नए जो हैं वो शॉकर हमने डाल दिए हैं। अब मशीन का हम नीचे का बेस जो है वो लगाएंगे, जैसे हमने खोला था पहले। सबसे पहले बेस लगाने से पहले हमने सारे जो जैक्स थे वो चेक कर लेने हैं, क्योंकि हाथ वगैरह लगने से कई बार कोई थिम्बल वगैरह लूज़ हो जाती हैं या पंप की या मोटर की, तो उनको टाइट कर लेना अच्छी तरह। उसके बाद हमने इसको जो नीचे का बेस खोला था वो बेस के लॉक फिट करके दोबारा जो स्क्रू थे वो हमने टाइट कर देने हैं। उसके बाद हमने जो बैक वॉल थी वो लगानी है। बैक वॉल लगाने से पहले भी आपने मोटर के जैक वगैरह या ऊपर बेल्ट वगैरह अच्छी तरह चेक कर लेनी है। ये हमारी बैक वॉल भी लग गई है और अब हम इनसे मशीन को स्टैंड लगाएंगे। स्टैंड लगाने के बाद मशीन को वैसे ही फिर से आगे से पकड़ के खड़ा करेंगे मशीन को अच्छी तरह से। ये लीजिए, मशीन हमारी बिल्कुल ओके हो गई है और बिल्कुल स्टेबल खड़ी है। अब हम फिर प्रेशर डाल के देखेंगे इसके ऊपर। ये देखिए, अब ये ड्रम बिल्कुल भी नहीं हिल रहा। पहले आपने जब देखा था तो एकदम से एक हाथ से जब मैं प्रेशर डाला था तो ड्रम ऊपर नीचे हो रहा था, तो इसीलिए वाइब्रेशन होती है। अब इसकी वाइब्रेशन ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों, अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल की सपोर्ट के लिए। Thank you, thank you very much.